NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT, NIPUN BHARAT.
जी हाँ सर, तो कार्रवाई की भाषा नहीं होगी। सबको यश और प्रगति चाहिए, सबको परिणाम चाहिए। हम सब मिलकर कर सकते हैं। सब साथ मिलकर काम करते हैं तो वह परिणाम गति से हम तक आ जाएगा। इससे हमें बहुत कुछ समझ रहा है, हमारा आत्मविश्वास भी बढ़ रहा है। इस डिपार्टमेंट के और स्कूलों के छात्र आगे निकल सकते हैं। इस विभाग के जो भी छात्र हैं, हम जिसे हायर सेकेंडरी कहते हैं, ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र हैं, स्कूलों के बारे में या उन छात्रों के बारे में क्या कोई नियोजन है? क्या इसी ट्रेनिंग में वो भी कवर हो जाएँगे? या हमारे जो जूनियर कॉलेजेस है उनके बारे में कुछ प्लानिंग है? सर इसके बारे में जरा डिटेल में बोलेंगे तो अच्छा होगा। वैसे देखा जाए तो ये यूटोगॉजी है। इसमें सेल्फ डिटरमाइंड लर्निंग, जहाँ छात्र खुद अपने सीखने की दिशा और उद्देश्य तय करते हैं, तो यह किसी भी लेवल पर लागू होता है। लेकिन उस लेवल पर निपुण भारत के अनुसार यह हो सकता है कि कुछ छात्र सीखे नहीं होंगे, तो हम उन शिक्षकों को या मुख्याध्यापकों को विनती करने वाले हैं कि इन छात्रों को जल्दी से निपुण भारत के स्तर पर लाया जाए। उसके आगे नैस के टेस्ट उन स्कूलों में भी है, लेकिन उद्देश्य यह है कि ये छात्र जल्दी से बारहवीं पास होने वाले हैं और वे सीधा समाज में जाने वाले हैं। वो कॉलेज में भी सीखेंगे, लेकिन परिवार की कुछ अपेक्षाएँ उनसे रहेगी। वे आर्थिक रूप से मदद करेंगे, वो नौकरियाँ व्यवसाय करेंगे। ये सब करते हुए उन्होंने दुनिया के बारे में सोचना चाहिए, ना कि सिर्फ महाराष्ट्र या भारत देश के बारे में। हम छात्रों को इस दिशा में लेकर जाने वाले हैं। अभी हाल ही में जो आठ दस स्कूल मैंने देखे, वहाँ पर छात्र उस दिशा में पहले से ही जा रहे हैं, लेकिन स्कूल व्यवस्था और शिक्षण व्यवस्था यह पहचान नहीं पाई। औरंगाबाद के कन्नड़ तालुका में गराड़ा नाम का स्कूल है, जहाँ पर हमने विजिट की थी। वहाँ पर छात्रों से पूछा कि क्या आपने अमेरिका ऐसा शब्द सुना है? बहुत छात्रों ने हाथ उठाया। उनमें से कुछ छात्रों को आगे बुलाया, उनसे पूछा क्या है अमेरिका? उन्होंने कहा वो देश है। कहाँ पर सुना था? उन्होंने कहा हमने यूट्यूब वीडियो पर देखा। यूट्यूब का वीडियो कहाँ से देखा? किसी ने पिता का, किसी ने माँ का, किसी ने भाई या बहन के मोबाइल पर देखा था। इसमें क्या देखा ऐसा जब पूछा तो छात्रों ने वहाँ का ऐश्वर्य देखा था, बड़ी बड़ी इमारतें देखी थी, अंग्रेजी बोलने वाले लोग देखे थे, अच्छे रास्ते देखे थे और गाड़ियाँ देखी थी। इससे अंदाजा कर सकते हैं कि हमारे छात्रों को भी ऐसा जीवन चाहिए।
जिस प्रकार का जीवन चाहिए उसकी इच्छा पूर्ति होने के लिए हम नौवीं से बारहवीं तक छात्रों को सिखाएँगे और सिर्फ सिखाएँगे ही नहीं, उनको सीखने के लिए प्रेरित करेंगे। बहुत अच्छे सर। इसी बात पर आगे जाते हुए मुझे आपसे सवाल पूछना है कि हमारे ये जो सारे स्कूल है उनमें रेसिडेंशियल छात्र भी है, वसतिगृह भी है, वहाँ पर वसतिगृह में ये छात्र तंत्रज्ञान का उपयोग कैसे करेंगे, इसके बारे में हमें आपसे जानना है। इसके बारे में आपके क्या विचार है, क्या प्लानिंग है? दो तीन अच्छी चीजें हैं इस विभाग की स्कूलों में जो जिला परिषद के स्कूलों में नहीं होती। आधे से ज्यादा छात्र निवासी है। लॉकडाउन के समय में गवर्नमेंट ने नौवीं से बारहवीं के छात्रों को टैबलेट दिया था। इस टैबलेट का उपयोग वसति गृहों में एक साथ इस्तेमाल करके एक साथ सीखकर अच्छे से उपयोग करना यह उद्देश्य था। वाईफाई कनेक्शन अभी तक नहीं है। लोगों को लग रहा था गवर्नमेंट ये दे देगा। अभी हमने आयुक्त और सहायक आयुक्त से मीटिंग की तो उन लोगों ने कहा कि स्कूल्स खुद के तौर पर यह सब करने वाले हैं। आने वाले एक दो महीनों में बहुत सारी स्कूलों में वाईफाई आ जाएगा। हमारे प्रशिक्षण में भी वाईफाई से कनेक्टेड टैबलेट से यूट्यूब के माध्यम से और गूगल का इस्तेमाल करके छात्र जिस गति से सीखने वाले हैं उसकी मैं राह देख रहा हूँ। इन सब मुद्दों का ट्रेनिंग अधीक्षकों को भी दिया जाएगा। मैं बहुत आशावादी हूँ कि छात्र ऐसी पद्धति से सीखेंगे, तरक्की करेंगे और अंतर्राष्ट्रीय गुणवत्ता के छात्र बनकर नाम रोशन करके जीवन में आगे बढ़ेंगे।